Hello friends, today we are going to see a few lines about Janmashtami. Let us start. Janmashtami is also known as Gokulashtami. Janmashtami को Gokulashtami के नाम से भी जाना जाता है. It is celebrated as Lord Krishna's birthday. यह Lord Krishna मतलब Krishna भगवान के जन्म दिवस के आवसर पे मनाया जाता है. It is celebrated on the 8th day of the dark fortnight in the month of Shravana. यह Shravana महिने के आटवे दिवस पे मनाया जाता है. According to Hindu calendar, Hindu calendar के अनुसार. Lord Krishna was born at midnight of this day. Lord Krishna का जन्म यह दिवस के राद के बारा बजे, midnight means राद बारा बजे हुआ था. Hindu people celebrate this day by fasting, chanting, bhajans and kirtans, etc. Hindu people इस दिन पर उपवास, fasting means उपवास रखते हैं, bhajans, kirtan करते हैं, गाते हैं और और भी बहुत कुछ करते हैं, etc. In different parts of India, people celebrate this day in different ways. India के अलग-अलग भागों में इस दिन को अलग-अलग तरह से मनाया जाता है. In Kerala, the first day is Krishna-ashtami and the second day is Kal-ashtami. Kerala में पहला दिन Krishna-ashtami के नाम से मनाया जाता है, और दूसरा Kal-ashtami के नाम से मनाया जाता है. अभी वो लोग क्या करते हैं, वो देखते हैं हम. अप्पम अन्ट पाइसम, the special recipe made from rice and jaggery are offered to Lord Krishna. वो लोग क्रिशन, Krishna भगवान को rice और jaggery से बने हुए दो डिश देते हैं, उनका नाम अप्पम अन्ट पाइसम है. Whereas in Maharashtra, जबकि Maharashtra में क्या होता है, देखिए, दही हंडी is celebrated the next day after जन्माश्टमी. जन्माश्टमी की next दिन, जन्माश्टमी की पूजा तो सभी करते हैं, नेक्स दिन दही हंडी celebrate की जाती है. देखिए हंडी क्या होती है, दिखते हैं, नेक्स लाइन में. जो आसानी से कोई touch ना कर सके, जिससे आसानी से ना मिल सके, एक उचे दोर से बादी जाती है उसे. फिर यंग बॉइज फॉर्म यूमन पिरामेट और ब्रेक दपॉट. यंग बॉइज क्या करते हैं, यूमन पिरामेट बनाते हैं, मतलब पाहर टाइप, एक दूसरे के उपर चड़के, इस मटके को तोडने की कोशिश करते हैं, जैसे क्रिशन भगवान करते थे अपने फ्रेंड्स के साथ वैसे. अपने फ्रेंड्स के साथ शेर करना ना भूले इस वीडियो को.